Hello and welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम एक जादुई ट्रिक सीखेंगे जिसकी मदद से हम एक डबल डिजिट के नंबर को स्क्वायर करेंगे। तो सेकंड्स के अंदर हम कैसे स्क्वायर निकालेंगे इसको देखते हैं। सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए हमें थर्टीन का स्क्वायर कैलकुलेट करना है। थर्टीन एक दो डिजिट का नंबर है, इसका स्क्वायर हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम देखते हैं कि थर्टीन के आसपास में नियरेस्ट टेन का मल्टीपल कौन सा है। थर्टीन के पास में नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ टेन देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ टेन थर्टीन के पास में टेन ही है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम ये देखेंगे कि टेन और थर्टीन में कितना डिफरेंस है। तो दोनों में डिफरेंस कितना है? थ्री। इस थ्री को हम दिमाग में रखेंगे। अब क्या करेंगे, थर्टीन को सीधे सीधे लिख लेंगे। अब इस डिफरेंस को हम क्या करेंगे, इस थर्टीन में से एक बार माइनस करेंगे और एक बार प्लस करेंगे। पहले हमने माइनस कर दिया, फिर हम करेंगे प्लस। अब थर्टीन माइनस थ्री कितना हुआ? टेन। और थर्टीन प्लस थ्री कितना हुआ? सिक्सटीन। अब इस टेन और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर कितना आएगा? वन हंड्रेड एंड सिक्सटी। और उसमें इस डिफरेंस के स्क्वायर को ऐड कर देंगे। डिफरेंस कितना था? थ्री। उसका स्क्वायर कितना हुआ? नाइन। तो आंसर हमारा आ जाएगा one sixty plus nine, one sixty nine. तो थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है? वन सिक्सटी नाइन। तो देखा आपने कैसे सेकंड्स में हमने इस जो है इस ट्रिक की हेल्प से कैलकुलेट कर दिया। एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। हम ले लेते हैं 99 का स्क्वायर कि 99 के स्क्वायर को हम इस ट्रिक से कैसे सॉल्व करेंगे। तो 99 के करीब में 10 का मल्टीपल कौन सा है? 100। और 99 और 100 में डिफरेंस कितना है? वन। तो अब 99 सीधे लिख लेंगे, एक बार इस वन को माइनस करेंगे और एक बार इस वन को प्लस करेंगे। तो प्लस करेंगे तो 100 आ जाएगा और माइनस करेंगे तो 98। अब इन दोनों की हम कर देंगे सिंपली मल्टीप्लाई। 98 इंटू हंड्रेड कितना हुआ? 9800। और प्लस डिफरेंस का स्क्वायर, डिफरेंस कितना था? वन। वन का स्क्वायर हम इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 9801। ये 99 के स्क्वायर का आंसर होता है। सो, ये ट्रिक बहुत ही आसान थी। I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा।